जैम आता दी दोस्तो आप सभी का हमारे चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं दुनिया का स्वर्ग माने जाने वाले मतलब कस्मीर के बारे में जहां की सुंदरता देखते ही बनती जहां साल बड़ सैलानी घूमने आते हैं जहां गर्मियों में हर् कास्मीर जा सकते हैं कास्मीर में रुखने की क्या व्यवस्ता है अगर आप कास्मीर के ट्रिप्लान कर रहे हैं तो कितने दिन के ट्रिप्लान करनी चाहिए अगर आप पूरा कस्मीर विजिट करना चाहते हैं तो और कस्मीर पहुशने के बाद आपको किस लोकेशन पर होता है कश्मीर में तो इसकी भी जानकारी आज की स्वीडियो में मिलने वाली है और आखिर में हम यह भी बात करें कि अगर आप कश्मीर की टिप प्लान करते हैं तो आप कि टिप में कितना खर्च आने वाला है तो वीडियो को अंदर तक देखिएगा और अगर अभी तक सबसे पहले को सब्सक्राइब है डियर्टयूब अप Amaisन कि गया हो जाती है लेकिन मक्जाम अपना में अगर्वी को और यहीं बाहर से आपको शेरिंग टैक्सी मिल जाएगी जिसमें आपको बारासो रुपए के आसपास प्रतिविक्स के हिसाब से देना पड़ सकता है और अगर आप बसे जाते तो इसमें आपको पांसो रुपए से लेके 900 रुपए तक अलग अलग बसका चार्ज होता है तो पड़ती है जम्बू तवी से श्रीनगर की तो अगर आप बस जाते हैं तो चार से पांच गंटे में टैक्सी वाले आपको जम्बू तवी से स्रीनगर ड्रॉप कर देते क्योंकि हाईवे बहुत अच्छे बने हुए इसके अलावा अगर आप उधंपूर आते तो अधंप करने जा इसके अलावा अगर आप चाहें तो जम्मू से बनिहाल तक जा सकते क्योंकि स्रीनगर से चलती हैं जो कि बहुत ही खुब सूरत रास्ते से हो के गुजरती और बहुत से टूरिश्ट उठाने के लिए बनिहाल बस या बाई टैक्सी जाते हैं और उसके बाद बनिह से बाई ट्रेंगर तक जाते हैं यह सफर होता है बहुत ही सुन्दर होता है और हर आदे गंडे पर बनिहाल से चलती ही लेकिन इस तरीके से अगर आप टाइम भी बहुत ज्यादा खराब होगा और आप परेशान भी हो जाएंगे इसलिए मैं सजिस्ट करूंगा आप अगर ज जम्बू तवी आई और सीधे यहां से प्राइबेट टैक्सी या बस द्वार आप सीधे चले जाए आपको बीच में एक बाद टैक्सी चेंज करनी पड़ेगी बनिहाल तक के लिए बनिहाल से फिर आप ट्रेंज से जाएंगे ऐसे में आप काफी परिशान हो सकते हैं से अगर चार्जस की बात करें अगर आप दिल्ली से स्री नगर आते तो इसके लिए आपको छे हजार उपए से लेके साथ हजार इसके टिकट लेनी पड़ती है अगर आप कुछ दिन पहले टिकट करा लेते हैं तो इसके अलावा कालकाट्ता मुंबाई चंडिगर से भी जनवरी में अपनी कार और बाइक लेकि ना है क्योंकि इस समय यहां पे बहुत ज्यादा बर्फ पड़ती इस चक्कर में कई बार रास्ते ब्लॉक हो जाते हैं तो आपकी ट्रिप खराब हो सकती इसके अलावा आप साल के 10 महिने अपनी बाइक या कार लेकि बहुत आसानी से श्री नगर तक जा सकते हैं तो दोस्तों यह तो बात होगी कि आपको श्री नगर तक कैसे आना है बात करते हैं कि आपको स्री नगर आने के बाद कहां पर नाइट इस्टिक करना चाहिए तो दोस्तों स्री नगर की सबसे खुबसूरत जगह है डल जील जिसके आसपास बहुत से होटल, गेस्ट हाउस और होमिस्टे की सुफदा उपलब्द है जिसमें आपको नाइट इस्टे करने की सुफदा बहुत आसानी से उपलब्द हो जाती है अगर चार्जेस की बात करें तो यहां पर आपको हजार दल जील के जब रुट हाउस की बुकिंग करते हैं तो यहां पर थोड़ी से उदानी आपको बरतनी ही पढ़ेगी कि कई बार इसा होता है जिए उससे पहले ही अपनी बूट हाउस की वुकिंग कर लेतें तो नहीं होता है那 बाल वहां पे जो ऐजेंट होते हैं वापको गलत तरीके से बताते हैं कि आपको सारी सुधायों दी जाएंगे और आपसे पेए बी करा लेते हैं लेकिन वहां पुशने के बाद आपको आपकी बज़ेट अनुसार सुधाय नहीं मिलती जिससे आपको दिक्कत हो सकती है इसलिए प बोट हाउस वाले होते हैं, बोट हाउस तक लेके जाते हैं, और जब आप बोट हाउस में अपना रूम बुक करते हैं, तो वहाँ पे एक चीज की और बात कहले हैं, कि आप यहाँ पे खाने पीने की सुद्धा उपलब्द कराएंगे, या फिर नहीं करेंगे, क्योंकि आप बोट हाउस पहुत जाते हैं, तो फिर बापको बाहर आने के लिए बार बार सिकारा का उप्योग लेना पड़ता है, जिसके लिए आपको 20-30 रुपए हर चकर के देने पड़ेंगे, तो इसलिए आप बोट हाउस की बुकिंग करते समय काफी सावधानी बरते, कई बार इस परिमहल, जो कि स्रीनेगर से करीब 11 किलोमेटर की दूरी पे है, आप यहाँ पे जाके काफी अच्छे से एंजुआए कर सकते हैं, इसके बाद आप चस्मे साही बाग जा सकते हैं, जो कि एक बहुत ही खुबसूरत गार्डन है, जो कि करीब एक एकड़ में बना हुआ है, तो आप यहाँ भी जा सकते हैं, इसके बाद आप जा सकते हैं, निसादबाग गार्डन जो कि यहाँ का सबसे खुबसूरत गार्डन है, निसाद बाभ का निर्माण 1633-1344 शीवि में मुगल सास को दwarा कराया गया था, यहाँ भारत का दूसरा सबसे बड़ा गार्डन है, यहाँ गार्डन डल जील के बिल्कुल ठीक सामने बना हुआ है, इस गार्डन से आप डल जील की खूबसूरती को भी निखार सकते हैं, इस सीड़ीदार गार्डन में आपको एक तरफ जील तो दूसरे तरफ हिमाले की चूटिया देखना ही पड़ती, यहाँ पर आप बहुत ही अच्छे से अपनी वीडियोग्राफिय और फोटोग्राफिय भी करा सकते हैं, इसके अलावा आप जा सकते हैं सक्राचारे मंदिर, जो की सक्राचारे पहाड़ी पर इस्थीति, यहाँ तक जानने के लिए आप डल जील के सामने ही आपको आटो की सुब्द अपलब्द ह जाती, जो 400 रुपए से लेके 500 रुपए में पूरा आटो भुक हो जाता है, यह आपको सक्राचार पहाड़ी तक लेके जाते हैं, फिर वहाँ पर आपको कुछ सीड़ियां चड़के मंदिर तक जाना होता है, दर्शन करके फिर आप वापस आते, तो यही आटो वाले आप फिर जहां से आपको आटो मिला था, यही पे लाके ड्रॉप कर देते हैं, तो आप सक्राचार मंदिर जाके भी विजिट कर सकते हैं, इसके अलावा आप जा सकते हैं, तूलिप गार्डन या एसिया का सबसे बड़ा तूलिप गार्डन, इस गार्डन करीब 15 लाग से ज़् मार्केट लगती है, तो कस्मीर पहुचने के बाद आप थोड़ी बहुत खरिदारी भी कर सकते हैं, ये सारी साइट सीन करने में आपको एक से दो दिन का समय लग जाता है, स्री नगर पहुचने के बाद, अब जिस दिन आप से अलावा एक दिन का और समय लग जाएगा, आ दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले थोड़ी सी बात कर लेते हैं, कि स्री नगर पहुचने के बाद खाने पीने की क्या विवस्ता आपको मिलने वाली, तो स्री नगर में आपको खाने पीने की कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली, यहां पे आपको डिड़ सु रुपए से ल तो स्री नगर पहुचने के बाद तीसरे दिन सभी टूइस्ट जाते हैं, गुलमर्ग, तो अगर आप कस्मीर घूमने जा रहे तो गुलमर्ग को अपनी ट्रिप में जरूर सामिल करना चाहिए, क्योंकि गुलमर्ग एक बहुत ही खूब सूरत जगे, यहां पे आपको कई तरह की स्पोर्ट एक्टिविटी और इसनो एक्टिविटी करने को मिल जाती, गुलमर्ग आप तीन तरीके से जा सकते हैं, सबसे पहले तो आप रवेट कार बुक करके ले जा सकते हैं, जो पैंतिसो से चार अजा रुपए लेते हैं, आपको लेकर जाते हैं, दिन बार जाती हैं, गुलमर्ग तक तो आप सरी निगर से गुलमर्ग तक भाई बस भी जा सकते हैं, इसके लिए आपको सौ उरुपए से लेके 120 रुपए का चार्ज देना पड़ता है, तो अभी हम लोग गुलमर्ग पहुच चुके हैं, अब गुलमर्ग में आप कई तरीके स्पो पर बहुत ज्यादा इसनों गिर जाती है, जैसे दिसंबर जनवरी में, यहां पर सिर्फ पहले फेस तक ही आपको रुपए की सुग्दा उपलब्द होती है, और इसके अलावा अगर आप फरवरी से नवंबर तक के बीच में आते हैं, तो दोनों फ्वेज की राइड आप आसपास का चार्ज देना पड़ता है, अगर आप एक साथ दोनों राइड की टिकेट बुक करते हैं, इसके लिए आपको 1690 रुपए के आसपास का चार्ज देना पड़ता है, लेकिन आप सबसे पहले फर्च पेज की राइड बुक करें, उसके बाद ही दूसरे की बुक कर कर सकते हैं, इसके लावा अगर आप ऑनलाइन टिकेट की बुक करना चाहते हैं, तो आप गुलमर्ग गंडोला.com पे जाके इसकी बुक कर सकते हैं, लेकिन यहीं पी बी एक ही चीज लागू होती है, कि आपको सबसे पहले फर्च पेज की राइड बुक करनी है, जब पहले में नाइट इस्टे करना चाहते हैं, तो यहाँ पे आपको नाइट इस्टे करने की सुवधा विपलब्द हो जाती है, जिसमें आपको थोड़ा सा महेंगे रूम देखने को मिलते हैं, मतलब 2,000 रुपए से 5,000 रुपए के आसपास आपको गुलमर्ग में रूम बिल जात यहां भी अगर आप गर्मी हो जाते हैं, तो आपको हरे भरे मैदान देखने को मिलते हैं, और अगर आप सर्दियों में जाते हैं, तो यहां पे भी आपको कई प्रकार की स्पोर्ट एक्टिविटी करने को मिल जाती है, सोनमर्ग में एक बहुत ही बड़ा मैदान बना और बहुत से लोग सोनमर्ग पहुशने के बाद जी जोला पास तक भी जाते हैं जो सीनगर के बाद सबसे हायस्ट पास पड़ता है तो दोस्तों इसके अलावा आप कस्मीर में और सारी जगे भी जा सकते हैं जैसे पहल गाम जा सकते हैं अगर आपके पास और एक्ष्टा दि सीनगर में बहुत आसानी से पूरा कस्मीर एक्सप्लोर कर सकते हैं अब बात करते हैं आपको कस्मीर विजिट करने कब जाना चाहिए तो वैसे तो कस्मीर में सबसे ज़्यदा भीड़ होती है जून जुलाई के महने में क्योंकि जब सब जगे गर्मी पढ़ रही होती तो क कस्मीर का मौसम बहुत ही सांदार और ठंडा होता है तब सभी जितने भी टूरिश्ट होते हो कस्मीर विजिट करने जाते हैं इसके अलावा अगर आप इसनो लवर हैं आपको बरबारी देखनी तो फिर आपको दिसंबर जनवरी के बीच में स्रीनगर की ट्रिप प्लान कर करनी चाहिए स्रीनगर की ट्रिप आप साल में कभी प्लान कर सकते हर हाल में आपको अनंद आने वाला है लेते हैं अगर आप बार करलें चार से सवाइट से 5000 और तो DAVID आप गूर्प में होते हैं तो रूम का खर्च आपका कम हो जाता है this next expense कम हो जाता है और अगर आपकेले हैं जिसमें आपको साथ से आठ हका میर के आस-पास का खर्च आने वाला है और अगर आप कस्मीर पहुशनिक बात गुलनमर्ग शोनमर्ग पूरा कस्मीर एक्स्प्लोर करते हैं, तो आप अपने अनुशात ना बजट प्लान करके ही कश्मीर के ट्री प्लान करिए, और दोस्तो अगर आप कोई सवाल है, तो कमेंट में कमेंट कर सकते हैं, जिसका जवाब आपको तुरंती दिया जाएगा, आई होब कि इस वीडियो में आपको सारी जानकारी मिल गई होगी, और एक रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइगान को प्रेस कर दें, क्योंकि हमारे चैनल पर ऐस से यात्रा से जोड़े हुए इंफरमेटी वीडियो बराबर अप्लोड होते रहते मिलते हैं आप से नेक्स वीडियो में तक तक के लिए जैम आता दी